प्यारे साथियों नमस्कार, स्वागत है एक बार पुनः आप सभी का अपने इस YouTube channel Topper Galaxy पर। तो यार आज के इस वीडियो पे आपके सामने मैं लेकर आ चुका हूं कक्षा बारह हिंदी व्याकरण के लिए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, जो कि बोर्ड एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में ये जो टॉपिक है आपका अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, यानी इंग्लिश में आपका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन जैसे आता है उसी प्रकार से हिंदी में भी ये टॉपिक आपका पूछा जाता है। तो आज हम लोग यहाँ पर सौ ऐसे वर्डों को देखेंगे, सौ ऐसे क्वेश्चन करने वाले हैं जिसको अगर आप पढ़ लेते हैं तो ये टॉपिक आपका पूरा सौ परसेंट गारंटी के साथ कहता हूँ कि पूरा आज के इस वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद आपको ये टॉपिक पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आपको क्या करना है, अंत तक बने रहना है। एक नज़र में हम लोग बहुत ही जल्द इनको कंप्लीट करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर आपका देख सकते हैं पहला क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए कह रहा है कि जो नेत्रों के सामने उपस्थित हो उसको एक शब्द में क्या बोलेंगे, प्रत्यक्ष। इसी प्रकार से बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग इनको कर लीजिएगा, ऑब्जेक्टिव टाइप में जो भी आएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए दूसरा है आपका यहाँ पर, जो पृथ्वी से संबंधित हो उसको बोलते हैं पार्थिव। क्या बोलेंगे, पार्थिव बोलेंगे। तो यहाँ पर आपका हो गया। इसके बाद देखिए नंबर थ्री, हम लोग जल्दी से कर लेंगे, ठीक है। लौट कर आया हुआ उसको बोलते हैं प्रत्यागत। क्या बोलते हैं, प्रत्यागत। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपके सामने है, जहां तक हो सके उसको बोलते हैं यथासंभव, ठीक है। मैंने एक बार इस क्वेश्चन को कम्युनिटी में डाला था, काफी सारे बच्चे बोल रहे थे कि यहाँ पर संभव होगा, कोई बोल रहा था असंभव होगा, तो यहाँ पर कर लीजिएगा यथासंभव, ठीक है ना, जहां तक हो सके मतलब यथासंभव। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि जो मछली का आहार करता हो उसको बोलते हैं मत्स्याहारी। क्या बोलते हैं, मत्स्याहारी। तो याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, रक्त में रंगा हुआ तो उसको बोलते हैं रक्त रंजित। क्या बोलते हैं, रक्त रंजित, ठीक है। यहाँ पर नंबर सेवन आपके सामने देख सकते हैं, जो वर्णन के बाहर हो उसे बोलते हैं वर्णानीत, वर्णातीत। क्या बोलते हैं, वर्णातीत। अगला देखिए यहाँ पर है आपके सामने कहा गया है कि जो वचन से परे हो उसको बोलते हैं वचनातीत। क्या बोलते हैं, वचनातीत। अगला देखिए यहाँ पर है किसी को आ, किसी मत को मानने वाला तो बोलते हैं मतानुयायी। क्या बोलते हैं उसको, मतानुयायी, एक शब्द में, ठीक है ना। चलिए नंबर टेन है आपका, कम खर्च करने वाला आप जानते होंगे मित मितव्ययी होता है, ठीक है। ये सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आप ये सौ क्वेश्चन कर लेते हैं तो भैया आपका यहाँ से अनेक शब्दों के लिए जो एक शब्द है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। और अब आपको इसी प्रकार से ग्रामर का टॉपिक का जो तैयारी है मैं बहुत ही जल्द कराने वाला हूँ। एक टॉपिक के आपको पूरा वन शॉट जो है वीडियो आएगा जिसके अंतर्गत आपको पूरा एकदम कंप्लीट हो जाएगा हिंदी, ठीक है। अगला देखिए यहाँ पर है कि जिसे मोक्ष की कामना हो उसे बोलते हैं मुमुक्षु। क्या बोलते हैं, मुमुक्षु। अगला देखिए यहां पर आपका है जो एक स्थान पर टिक नहीं टिका नहीं रहता या टिक नहीं सकता, ठीक है, उसको बोलते हैं यायावर। क्या बोलते हैं, यायावर। अगला देखिए यहां पर जो युद्ध में स्थिर रहता है उसको बोलते हैं युधिष्ठिर। क्या बोलेंगे, युधिष्ठिर। अगला देखिए नाक से रक्त बहने वाले रोग को क्या बोलते हैं? तो नक्सीर। क्या बोलते हैं? नक्सीर। तो यहाँ पर सारे क्वेश्चन मैंने लिए हैं, चाहे आपके बोर्ड एग्जाम में इंपॉर्टेंट हो चाहे रिपीटेड हो, सारे क्वेश्चन सौ के अंतर्गत ही आ जाएंगे। जिसमें हानि या अनर्थ का भय ना हो उसे बोलते हैं निरापद। क्या बोलेंगे? निरापद। अगला देखिए, जिसके हृदय में पाप ना हो उसे बोलते हैं निष्पाप। क्या बोलते हैं? निष्पाप। अगला क्वेश्चन, यहाँ पर किसी आरोप के उत्तर में किया जाने वाला आरोप उसको बोलते हैं प्रत्यारोप। क्या बोल देंगे? प्रत्यारोप। तो याद कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद देखिए, उपहार के प्रति किया गया उपकार बोलेंगे उसको प्रत्युपकार। क्या बोलेंगे? प्रत्युपकार। अगला देखिए, बच्चा जन्म जन्माने वाली स्त्री प्रसूत। क्या बोलेंगे? प्रसूत, ठीक है ना, या प्रसूता भी हो सकता है यहाँ पर, ठीक है ना। तो अगला देखिए यहाँ पर है कि समान रूप से आगे बढ़ने की चेष्टा प्रतिस्पर्धा कहलाती है। क्या बोलते हैं उसको? प्रतिस्पर्धा बोलेंगे। अगला देखिए, दो बार जन्म लेने वाला उसको बोलते हैं द्विज। क्या बोलेंगे? द्विज, ठीक है ना। अगला देखिए, जिसने गुरु से दीक्षा ली हो उसको बोलते हैं दीक्षित। क्या बोलते हैं? दीक्षित बोलेंगे। अगला देखिए यहाँ पर प्यारे बच्चों, यहाँ पर तेईस नंबर है, जिसे समझना बहुत कठिन हो उसे बोलेंगे दुर्बोध। क्या बोलते हैं? दुर्बोध, यानी कि समझाना, ठीक है ना। यहाँ पर आप लोग कर लीजिएगा समझाना, जिसे समझाना बहुत कठिन हो उसको बोलेंगे दुर्बोध, है ना। अगला देखिए यहाँ पर है, दाव या प्रारब्ध संबंधी बातें जानने वाला देवज्ञ होता है। क्या होता है? देवज्ञ। अगला देखिए पच्चीस नंबर है आपके सामने, सदा प्रसन्न रहने वाला या कला प्रेमी नायक उसको बोलते हैं धीर ललित। क्या बोलते हैं? धीर ललित, ठीक है ना। चलिए अगला देखिए छब्बीस नंबर, जो वर्णन के बाहर हो उसे बोलते हैं वर्णातीत। क्या बोलते हैं? वर्णातीत। अगला यहाँ पर है, जो वचन से परे हो उसको बोलते हैं वचनातीत, ठीक है। नेक्स्ट करिए यहाँ पर, जो पूर्ण रूप से बहरा हो उसको बोलते हैं वज्रबधिर। क्या बोलते हैं? वज्रबधिर। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपके सामने सत्ताईस नंबर, सॉरी उनतीस नंबर, जो मुकदमा दायर करता है उसको क्या बोलेंगे? वादी, ठीक है, वादी। अगला देखिए, किसी के विरुद्ध रची जाने वाली साजिश को बोलते हैं षड्यंत्र। क्या बोलते हैं? षड्यंत्र। ऐसे वर्ड आप जानते होंगे। देखिए यहाँ पर पूरे के पूरे याद कर लीजिएगा, आपका इस वीडियो से पूरा का पूरा जो ये अनेक शब्दों वाला जो टॉपिक है ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा, इसकी मेरी गारंटी है। एक ही समय में उत्पन्न होने वाले को कहते हैं समकालीन। क्या बोलते हैं? समकालीन। अगला देखिए यहाँ पर ना बहुत गर्म और ना बहुत ठंडा, क्या बोलेंगे? समशीतोष्ण। क्या बोलेंगे? समशीतोष्ण। अगला देखिए, अपने ही बल पर निर्भर रहने वाला स्वावलंबी होता है। क्या होता है? स्वावलंबी, ठीक है ना। अगला देखिए, भलाई की इच्छा रखने वाला उसको बोलेंगे हितैषी। क्या बोलेंगे? हितैषी। तो यहाँ पर कर लीजिएगा आप लोग हितैषी। अगला देखिए यहाँ पर आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन आपके यहाँ पर आता है पैंतीस नंबर, अगहन और पूस में पड़ने वाली ऋतु। देखिए यहाँ पर आप जानते हैं ये हिंदी के महीने होते हैं अगहन पौष। तो अब इनको बताइए इस ऋतु को क्या बोलते हैं? तो हेमंत बोलते हैं, ठीक है ना, हेमंत। अगला देखिए यहाँ पर है, हंस के समान गति से चलने वाली स्त्री को हंस गामिनी बोलेंगे, हंस गामिनी, ठीक है। अगला देखिए, क्षमा पाने योग को बोलते हैं क्षम्य। क्या बोलते हैं? क्षम्य, ठीक है ना। अगला देखिए क्षण भर में नष्ट होने वाले को बोलते हैं क्षणभंगुर, ठीक है ना, क्षणभंगुर। अगला देखिए यहाँ पर है भूख से व्याकुल, उसको बोलते हैं क्षुधातुर। क्या बोलेंगे? क्षुधातुर। अगला देखिए यहाँ पर है जो स्वयं उत्पन्न हुआ है, ठीक है, उसको बोलते हैं स्वयंभू। क्या बोलेंगे? स्वयंभू। अगला देखिए यहाँ पर आपके सामने इकतालीस नंबर क्वेश्चन है कि कुछ खास शर्तों पर कोई कार्य करने का समझौता क्या कहलाता है? संविदा कहलाता है। क्या बोलते हैं उसको? संविदा। अगला देखिए यहाँ पर आपके सामने बयालीस नंबर है, वह शासन प्रणाली जो जनता द्वारा जनता के हित के लिए की जाती है उसको डेमोक्रेसी यानी कि लोकतंत्र बोलते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पर है आपका तैंतालीस नंबर, जिसकी कोई जिसकी सूचना राजपत्र में दी गई हो उसको बोलते हैं राजपत्रित। क्या बोलेंगे? राजपत्रित। चवालीस नंबर है, नापाक इरादे से की जाने वाली मंत्रणा या साजिश को बोलते हैं सु, सुरभिसंधि। क्या बोलेंगे? दुरभिसंधि, ठीक है। मनपसंद या नामांकित को मनोनीत बोलेंगे। अगला देखिए यहाँ पर छियालीस नंबर है आपके सामने, इसमें देख सकते हैं कहा गया है कि चुनाव में अपना मत देने की क्रिया को मतदान कहते हैं, ठीक है, एक शब्द में। अगला देखिए किसी विषय पर दूसरे से मत न, मत न मिलना उसको बोलते हैं मतभेद, ठीक है, मतलब किसी से हमारा विचार नहीं मिल रहा तो वहां पर मतभेद हो जाएगा। अड़तालीस नंबर देखिए, आधे से अधिक लोगों की सम्मिलित एक राय को बहुमत बोलते हैं, ठीक है ना। जैसे आज के टाइम पर अगर बोलें तो सरकारें बनती हैं, जैसे कि जिसके पास बहुमत होगी उसी की बनती है ना, ज़्यादा जिसका सहयोग होगा जिसके पास। अगला देखिए, जो बुद्धि द्वारा जाना जा सके उसे बोलते हैं बोधगम्य। क्या बोलते हैं? बोधगम्य बोला जाता है। देखिए नेक्स्ट यहाँ पर जिसकी जीविका बुद्धि के बल पर चलती है उसको बुद्धिजीवी बोलते हैं। क्या बोलेंगे? बुद्धिजीवी। अगला देखिए इक्यावन नंबर, जिसके पास कोई रोजगार ना हो बेरोजगार होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए, अनुचित बात के लिए आग्रह, उसको बोलेंगे दुराग्रह। क्या बोलते हैं? दुराग्रह। अगला देखिए, प्रयोग में लाने योग्य, उसको बोलेंगे प्रयोजनीय। क्या बोलेंगे? प्रयोजनीय। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर आपके सामने चौवन नंबर है कि जो अपनी मातृ मातृभूमि छोड़ विदेश में रहता है उसको बोलते हैं प्रवासी। क्या बोलेंगे? एक शब्द में प्रवासी। पिता से प्राप्त हुई संपत्ति को बोलते हैं पैतृक, ठीक है ना, पैतृक संपत्ति, जैसे कि जमीन जायदाद हो गई, जो भी चीजें हैं वो पैतृक संपत्ति में आता है। इतिहास के युग में पूर्व का कह, इतिहास के युग से जो पूर्व का समय है उसे क्या बोलते हैं? प्रागैतिहासिक। क्या बोलेंगे? प्रागैतिहासिक। अगला देखिए, जो प्रशंसा के योग हो उसे बोलते हैं प्रशंसनीय, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए, जो दूसरे से दूसरे के अधीन हो उसे बोलते हैं पराधीन। क्या बोलेंगे? पराधीन। अगला देखिए उनसठ नंबर, जिसका कोई अर्थ ना हो उसको बोलते हैं निरर्थक। क्या बोलते हैं? निरर्थक। अगला देखिए, जिसका मूल नहीं है, ठीक है, वो क्या होता है? निर्मूल होता है। अगला देखिए, जिसे देश से निकाला गया हो उसे बोलते हैं निर्वासित, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर आपका जो पहले कभी ना हुआ उसको बोलते हैं अभूतपूर्व। याद कर लीजिएगा, सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पूरा ये टॉपिक आपका आज के इस वीडियो में समाप्त होगा और ऐसे ही आपका लोकोक्तियाँ, मुहावरे जो भी और टॉपिक है उनको इसी प्रकार से मैं एक एक वीडियो में समाप्त कर दूंगा, आपकी सारी टेंशन गायब हो जाएगी। जिसकी गहराई की थाह ना लगा सके उसको बोलते हैं अथाह। क्या बोलेंगे? अथाह। चौसठ नंबर है जो सदा आ, सदा से चलता आ रहा है उसको बोलते हैं अनवरत। क्या बोलते हैं? हमेशा चलता आ रहा अनवरत, ठीक ना। अगला देखिए, जो आगे की ना सोचता हो उसको बोलते हैं अदूरदर्शी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, धरती और आकाश के बीच के स्थान को क्या बोलते हैं? अंतरिक्ष बोलते हैं, ठीक है ना, अंतरिक्ष बोला जाएगा, स्पेस। अगला देखिए यहाँ पर है जिस पर आक्रमण ना किया जा सके उसको बोलते हैं अनाक्रांत, ठीक है। यहाँ पर अगला देखिए, जिसके पास कुछ ना हो क्या बोलेंगे? अकिंचन। क्या बोला जाता है उसको? अकिंचन, याद कर लीजिएगा। अगला देखिए, जो कानून के विरुद्ध हो उसको अवैध बोला जाएगा, ठीक है ना, इलीगल, अवैध। अगला देखिए सत्तर नंबर, जो समय पर ना हो उसको बोलते हैं असामयिक, ठीक है ना, असामयिक। जैसे व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है वो असामयिक है, ठीक है ना, कभी उसका किसी का भी कोई डिसाइड नहीं है। तो इस प्रकार से यहाँ पर देखिए, जिसमें कुछ करने की क्षमता होती है उसको अक्षम बोलते हैं, ठीक है ना, क्षमता ना हो, ठीक है ना, ना शब्द आया है अक्षम। अगला देखिए, जिसमें कुछ करने की क्षमता ना हो उसका अक्षम, तो यहाँ पर ये डबल हो गया। चलिए अगला देखते हैं, जो गिना ना जा सके उसको अगिनत बोलते हैं, ठीक है ना, अनगिनत। अगला देखिए, बहुत सी घटनाओं का सिलसिला घटनावली या घटनाक्रम कहलाता है, ठीक है ना। अगला देखिए, जिसकी घोषणा की गई हो उसको बोलते हैं घोषित, ठीक है ना। अगला देखिए, किसी के इर्द गिर्द घेरा डालने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो घेराबंदी कहते हैं, ठीक है ना। अगला देखिए, आकाश चूमने वाला क्या कहलाता है? गगनचुंबी कहा जाएगा, ठीक है, तो याद कर लीजिएगा। राजनीतिज्ञों एवं दूतों की कला क्या कहलाती है? कूटनीति कहलाती है, ठीक है ना। तो अगला देखिए, सीमा का उल्लंघन करना कहलाएगा अतिक्रमण। क्या कहलाता है? अतिक्रमण। अपने पैरों पर खड़ा होना स्वावलंबी या आत्मनिर्भर होता है, ठीक है, याद कर लीजिएगा। इक्यासी नंबर है, अपराधों से संबंधित या उसको बोलेंगे आपराधिक। क्या बोलेंगे? आपराधिक। आभार मानने वाला, ठीक है, आभारी। जैसे आप किसी का उपकार करें, उसकी भलाई कर दें और वो आपका आभार माने, यानी कि धन्यवाद भाई साहब ऐसा कुछ बोले तो वो आपका आभारी हो जाएगा, ठीक है, आभारी यहाँ पर शब्द उपयोग में आता है। आयोजन करने वाला व्यक्ति क्या होता है? आयोजक होता है। किसी चीज़ का आयोजन करने वाला आयोजक कहलाएगा। जो आलोचना के योग्य हो उसे बोलेंगे आलोच्य। क्या बोला जाएगा? आलोच्य, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, किसी अवधि से संबंधित संबंध रखने वाला क्या होता है? आवधिक। क्या होता है? आवधिक। नेक्स्ट देखिए, आशुलिपि जानने वाला लिपिक, उसको बोलेंगे आशुलिपिक, ठीक है। अगला देखिए, अकस्मात घटित होने वाली आ, वाला क्या होता है? आकस्मिक। मतलब कोई घटना है अचानक से घटित हो जाए उसको आकस्मिक बोला जाएगा, ठीक है ना।
जो किसी नियम को ना माने उसको बोल, अ, क्या बोलेंगे, उच्छखल, उच्छृंखल, ठीक है ना, ऐसा करके। तो यहाँ पर अगला देखिए, किसी के बाद उनकी संपत्ति प्राप्त करने वाला उत्तराधिकारी। जैसे कि अगर बात करें तो आपके पिताजी की जो संपत्ति होगी, ठीक है ना, वो आपको प्राप्त होगी, ठीक है, तो यहाँ पर आप उत्तराधिकारी कहलाएंगे, है ना, इस प्रकार से होता है। अगला देखिए यहाँ पर, जिसने ऋण चुका दिया है, ठीक है, तो उऋण बोलेंगे उसको, ठीक है, क्या बोला जाएगा, उऋण। अगला देखिए, जिसका संबंध किसी देश से हो उसको बोलेंगे एक देश, एक देशीय, ठीक है ना, क्योंकि एक देश से संबंध है अगर किसी का तो एक देशीय हो जाएगा। अगला देखिए, किसी पक्ष से संबंधित क्या होगा, एक पक्षीय, किसी एक पक्ष से अगर कोई संबंधित है वो एक पक्षीय कहलाएगा। इतिहास से संबंधित क्या होगा, ऐतिहासिक होगा, ठीक है। यहाँ पर अगला देखिए, जो अपनी इच्छा पर निर्भर हो उसे बोलेंगे ऐच्छिक, क्या बोला जाएगा, ऐच्छिक बोलेंगे। पंचानवे नंबर है, जिसका संबंध उपनिवेश या उपनिवेशों, उपनिवेशों से हो उसको बोलते हैं औपनिवेशिक, ठीक है ना। छियानवे नंबर है, उपचार या ऊपरी दिखावे के रूप में होने वाला औपचारिक होता है, ठीक है। अगला देखिए, जो कल्पना से परे है उसको कल्पनातीत कहेंगे, कल्पनातीत ऐसा करके, है ना। अगला देखिए अट्ठानवे नंबर है, कार्य करने वाला व्यक्ति होता है कार्यकर्ता, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए निन्यानवे नंबर है, किन्हीं किन्हीं निश्चित कार्यों के लिए बनाई गई समिति को कार्य समिति कहा जाता है, ठीक है। तो हो गया यहाँ पर आपका निन्यानवे। अब देखिए लास्ट यहाँ पर है सौ नंबर, जिस समय निर्णय ना हुआ हो उसको बोलते हैं अनिर्णित, क्या बोलेंगे, अनिर्णित। तो यहाँ पर मैंने पूरे सौ देखिए आपको यहाँ पर करा दिए और इसमें से आपको पूरे तैयार कर लेना है, एक वन शॉट के माध्यम से मैंने कराया है। ऐसे ही आपका लोकोक्तियाँ मुहावरे एक टॉपिक हो गया, और भी जो आपके बचे हुए टॉपिक है उनको हम लोग जल्द ही कंप्लीट कर लेंगे। तो क्या करना है आपको, चैनल को प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि वीडियो आपसे मिस ना हो। टाइम काफ़ी कम है, हम लोग यहाँ पर ऐसे ही करके एक टॉपिक कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। बाकी चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।